गुड मॉर्निंग गाइस, मैं आपका इंग्लिश टीचर उमेश चौधरी मेरे YouTube channel English by Umesh Guru पर आपका स्वागत करता हूँ। कक्षा बारह की book Rainbow chapter six on reading in relation to literature, इसका पार्ट वन ऑलरेडी मैंने वीडियो बना दिया है। पार्ट टू आज क्लियर करने वाले हैं और पार्ट थर्ड अगले दिन वीडियो बनाया जाएगा। लिटरेचर को पढ़ने के संबंध में, साहित्य को पढ़ने के संबंध में, साहित्य कोई भी रचना कविता के रूप में, नाटक के रूप में, आत्मकथा के रूप में, जीवनी के रूप में, निबंध के रूप में, फिक्शन काल्पनिक कहानी के रूप में, उपन्यास के रूप में, ये सभी साहित्य कहलाता है। इस साहित्य को पढ़ने के संबंध में लेखक ने चर्चा की है और पार्ट वन में हमने देखा था, लेखक कह रहा है कि इस दुनिया में बहुत कम लोग हैं जो पढ़ना जानते हैं। लेखक के अनुसार पढ़ना सीखने के लिए तीन चीज़ों की आवश्यकता है। पहली, लंबा अनुभव साहित्य के साथ, साहित्य पढ़ने का लंबा अनुभव चाहिए। दूसरा, रुचि, और तीसरा, समझ। ये तीन चीज़ें पढ़ने के लिए चाहिए। लेखक कह रहा है कि बहुत कम लोग होते हैं जो 25 साल से पहले पहले पढ़ना सीख जाते हैं, और वो बहुत कम लोग कौन से हैं? लेखक कहता है कि ऐसे लोग जन्मजात गुणों को लेकर पैदा होते हैं। इंस्टिंक्ट होती है उसमें, उनमें लिटरेरी इंस्टिंक्ट, कि वो 25 साल की उम्र तक पहुँचने से पहले पहले किसी भी किताब को समझ लेते हैं और पढ़ लेते हैं। लेकिन ये लोग अपवाद हैं, बहुत कम हैं ऐसे लोग। अधिकतर लोग कैसे हैं, किसी भी किताब को पढ़ते हैं और पढ़ के रख देते हैं, समझने की कोशिश नहीं करते कि क्या इसके मतलब क्या है इस किताब का। लेखक कह रहा है कि हम किसी भी किताब को पढ़ लेते हैं, उसके शब्दों का उच्चारण कर लेते हैं, उसके शब्दों की आकृतियों को पढ़ लेते हैं, जबकि हमारा दिमाग किसी और ही काम में व्यस्त होता है। तो लेखक उस पढ़ने को पढ़ना नहीं कहता। लेखक कहता है कि हर साल हजारों हजार किताबें खरीदी जाती हैं, महीनों, महीनों में किताबें खरीदी जाती हैं, दिन प्रतिदिन हजारों किताबें खरीदी जाती हैं, लेकिन लोग क्या करते हैं, सिर्फ अम्यूजमेंट, मनोरंजन के लिए पढ़ते हैं या किल टाइम, समय बिताने के लिए पढ़ते हैं। और लेखक इसको पढ़ना नहीं मानता जो समय बिताने के लिए पढ़ता है या सिर्फ आ, मनोरंजन के लिए पढ़ता है। लेखक कह रहा है कि कुछ स्टूडेंट्स भी ऐसे हैं जिनको स्कूल में किताबें पढ़ाई जाती हैं और उनसे यदि प्रश्न कर लिया जाए उसी किताब के बारे में, तो वो अपने खुद के विचार उस किताब पर, उस विषय पर नहीं प्रकट कर सकते। वो बच्चे भी क्या करेंगे, लेखक के द्वारा कही हुई बात को यूँ के यूँ कह देंगे, लेकिन अपनी समझ और अपने विचार को वो नहीं प्रकट कर सकते। इसीलिए लेखक ने कहा है कि मैं इसको पढ़ना नहीं कहता। और लेखक कहता है कि जो ग्रेट क्रिटिक्स होते हैं, ग्रेट क्रिटिक्स स्टडी करते हैं, अध्ययन करते हैं, और हम सिर्फ पढ़ते हैं, सामान्य व्यक्ति पढ़ता है। तो ग्रेट क्रिटिक और सामान्य व्यक्ति में अंतर बताया है लेखक ने कि दोनों में अंतर होता है इनमें, ग्रेट क्रिटिक और सामान्य व्यक्ति में। क्योंकि सामान्य व्यक्ति जो होता है किसी भी विषय को पढ़कर अपने खुद के विचार नहीं प्रकट कर सकता, जबकि ग्रेट क्रिटिक क्या होता है, किसी भी किताब को पढ़ता है, उसको समझता है और फिर पढ़कर समझकर अपने स्वयं के विचार, ओरिजिनल ओपिनियन देता है, वो खुद की अपनी राय देता है, जबकि दूसरे लोग अपनी राय नहीं दे पाते हैं। इसलिए लेखक ने कहा है कि हम लोग जो सामान्य व्यक्ति हैं वो क्रिटिक की तरह नहीं है। क्रिटिक किसी भी किताब को पढ़ता है और समझता भी है। यहाँ तक हमने पार्ट वन में क्लियर कर लिया था, ये पार्ट वन था हमारा जो हमने पढ़ा था। अब पार्ट टू हम स्टार्ट कर रहे हैं यहाँ से। तो पार्ट टू के लिए आप तैयार हो जाइए, बनिए मेरे साथ। No doubt you will think that this statement of the case confuses reading with study. No doubt, इसमें कोई संदेह नहीं है, बेशक, बिना शक के। You will think, तुम सोचोगे, that this statement of the case, कि जो कथन जिस मामले में लेखक ने कहा है, कंफ्यूजेस, ये भ्रम पैदा करता है, रीडिंग विद स्टडी, पठन और अध्ययन में भ्रम पैदा करता है। कि बेशक तुम ये सोचोगे कि लेखक ने जो कहा है वो बात पठन और अध्ययन में अंतर करती है। लेखक कहता है कि क्रिटिक तो अध्ययन करते हैं चीजों का, किताबों का, और हम लोग सिर्फ पढ़ते हैं, सामान्य व्यक्ति। तो पढ़ने और अध्ययन करने में अंतर है। You might say, तुम कह सकते हो, when we read history और फिलोसफी और science then we do read very thoroughly, कि जब हम इतिहास, दर्शन शास्त्र या विज्ञान को पढ़ते हैं, then we do read very thoroughly, तो हम थॉरोली मीन्स पूरी तरीके से, पूरा ध्यान लगा करके हम पढ़ते हैं इन बुक्स को।
Studying all the meanings and bearing of the text. किताब में जो बियरिंग, जो अर्थ होता है, मीनिंग्स जो तात्पर्य होता है, किताब में लिखी हुई चीजों का जो अर्थ होता है, जो तात्पर्य होता है, उसको एकाग्रचित होकर स्टडी करते हैं हम, अध्ययन करते हैं सारे अर्थ का, तात्पर्य का, मतलबों का। Slowly and thinking about it, और हम अध्ययन करते हैं धीमे धीमे, थिंकिंग अबाउट इट, और सोचते सोचते मनन करके, ध्यान लगाकर मनन करके अध्ययन करते हैं हम। तो ये हो गया अंतर पढ़ने और अध्ययन करने का। अध्ययन कैसे किया जाता है? अध्ययन किया जाता है थॉरोली, ध्यान लगा करके। और कैसे किया जाता है? स्टडिंग ऑल मीनिंग्स, सभी अर्थों को समझ करके। And bearing of the text, और किताब के अंदर जो भी मतलब होता है विषय वस्तु में, उस मतलब को समझा जाता है। Slowly and thinking about it, धीमे धीमे अध्ययन किया जाता है और थिंकिंग अबाउट इट, और उसका मनन करते हैं। जिस चीज को हम पढ़ रहे हैं उसके बारे में सोच सोच करके हम उसको पढ़ते हैं, अध्ययन करते हैं। तो अध्ययन इस तरह से किया जाता है। This is a hard study, ये एक कठिन अध्ययन है। इसको स्टडी कहते हैं कि जब हम एकाग्रचित होकर पढ़ते हैं, दी हुई विषय वस्तु के अर्थ को निकालते हैं, अर्थ निकालकर उसका मनन करते हैं, तो ये कहलाता है अध्ययन करना। But when we read a story or a poem out of class hours, we read for amusement. लेकिन when we read a story or a poem, जब हम किसी पाठ, किसी कविता को और किसी कहानी को क्लासरूम के बाहर पढ़ते हैं, वी रीड फॉर अम्यूजमेंट, तो हम सिर्फ उसे मनोरंजन के लिए पढ़ते हैं। Amusement and study are two different things. लेखक कह रहा है मनोरंजन और अध्ययन ये दो अलग-अलग चीजें हैं। मनोरंजन का मतलब पढ़ना, पढ़ना और अध्ययन करना, क्योंकि अधिकांशतः लोग किस लिए पढ़ते हैं? मनोरंजन के लिए या समय मारने के लिए, समय बिताने के लिए। तो लेखक कह रहा है कि पढ़ना और अध्ययन करना दो अलग-अलग चीजें हैं। I am not sure that you all think this. मुझे विश्वास नहीं है कि तुम ऐसा ही सोचते हो। But young man generally do think so. लेकिन जवान जो व्यक्ति हैं जिनके अंदर बौद्धिक क्षमता होती है, वो ऐसा ही सोचते हैं कि पढ़ना और अध्ययन करना दो अलग-अलग चीजें हैं।
As a matter of fact, और ये सही बात भी है, every book worth reading ought to be read in precisely the same way that a scientific book, scientific book is read. As a matter of fact, और सही बात भी ये है, एवरी बुक वर्थ रीडिंग, प्रत्येक पढ़ने योग्य किताब, वर्थ मीन्स योग्य और रीडिंग मीन्स पढ़ने, प्रत्येक पढ़ने योग्य किताब ओट टू बी रीड, पढ़ी जानी चाहिए, इन प्रिसाइजली, सही सही रूप से, इन द सेम वे, उसी तरीके से, that a scientific book is read, जिस तरह से विज्ञान की किताब को पढ़ा जाता है उसी प्रकार से प्रत्येक पढ़ने योग्य किताब को पढ़ना चाहिए। जैसे विज्ञान की किताब को पूरे एकाग्रता, ध्यान लगाकर और मनन करते हुए पढ़ा जाता है, उसी प्रकार लेखक कह रहा है कि प्रत्येक पढ़ने योग्य किताब को इसी प्रकार से पढ़ा जाना चाहिए। नॉट सिंपली फॉर अम्यूजमेंट, हमें सिर्फ मनोरंजन के लिए नहीं पढ़ना है किताब को। And every book worth reading, और प्रत्येक पढ़ने योग्य किताब, every book worth reading and every book worth reading should have the same amount of value in it that a scientific book has. और हर पढ़ने योग्य किताब में का उतना ही महत्व होता है, should have the same amount of value, उसके अंदर उतनी ही कीमत होती है, प्रत्येक पढ़ने योग्य किताब के अंदर उतना ही महत्व होता है in that a scientific book book has, जितना किसी विज्ञान की पुस्तक का महत्व होता है उसी प्रकार से प्रत्येक पढ़ने योग्य किताब का महत्व होता है। दो, यद्यपि the value may be of a totally different kind, यद्यपि उस किताब का महत्व अलग-अलग हो सकता है। For after all a good book of fiction और रोमांस और poetry is a scientific work, क्योंकि जो भी अच्छी पुस्तक है, चाहे वो फिक्शन की है, काल्पनिक कहानियों की है, और रोमांस या रोमांटिक चीज़ों चीज़ों को लेकर के कोई पुस्तक है, और पोइट्री या कविताओं को लेकर के पुस्तक है, इज अ साइंटिफिक वर्क, ये भी एक वैज्ञानिक रचनाएँ होती हैं, चाहे वो पोइट्री है, चाहे फिक्शन है, काल्पनिक उपन्यास या काल्पनिक लेख कहते हैं, या रोमांस है, कोई रोमांचक कहानी है, रोमांटिक कहानी है, ये सभी साइंटिफिक वर्क होते हैं, ये सभी वैज्ञानिक रचनाएँ होती हैं।
साइंटिफिक मीन्स जो नियमों के आधार पर लिखा जाता है। साइंस नियमों की बात करता है ना, तो लेखक कह रहा है कि जो भी कविता लिखी जाती है, नाटक लिखा जाता है, उपन्यास लिखा जाता है, सभी नियमों के आधार पर लिखे जाते हैं और हर नियमों के आधार पर लिखी हुई रचना साइंटिफिक कहलाती है, वैज्ञानिक कहलाती है। हम्म तो लेखक कह रहा है यहाँ पे साइंटिफिक वर्क, प्रत्येक रचना साइंटिफिक वर्क होती है, वैज्ञानिक रचना होती है। It has been composed, इसकी रचना की जाती है according to the best principles of more than one science. इसकी रचना अच्छे सिद्धांतों के अनुसार, अच्छे नियमों के अनुसार, बेस्ट प्रिंसिपल्स, इनकी रचना अच्छे सिद्धांतों के अनुसार की जाती है। मोर देन वन साइंस, एक विज्ञान से अधिक नियमों से इन उपन्यास और कहानियों की रचना होती है। But specially according to the principles of great science of life, कि साहित्य की रचना तो जीवन के विज्ञान के सिद्धांतों के अनुसार होती है। कि साहित्य की जो रचनाएँ होती हैं इनकी रचना किन सिद्धांतों पर होती है? जीवन के वैज्ञानिक सिद्धांतों के आधार पे। The knowledge of human nature, मनुष्य के स्वभाव के ज्ञान के आधार पर साहित्य की रचना होती है। तो ये जो साहित्य है ये तो मनुष्य के स्वभाव और मनुष्य के जीवन के सिद्धांतों के आधार पर लिखा जाता है, तो ये तो और भी ज्यादा महत्वपूर्ण होता है साहित्य, साहित्य की किताबें। तो इसलिए लेखक कह रहा है कि प्रत्येक जो रचना होती है वो साइंटिफिक होती है, वैज्ञानिक रचना होती है। क्यों? क्योंकि ये सिद्धांतों के आधार पर लिखी जाती हैं ये रचनाएँ। और साहित्य की तो जो रचनाएँ हैं वो किन के आधार पर? मनुष्य के जीवन के सिद्धांतों के आधार पर लिखी जाती हैं। Principles of great science of life, जीवन के विज्ञान के सिद्धांतों के आधार पर, मनुष्य के स्वभाव के ज्ञान के आधार पर लिखी जाती हैं साहित्यिक रचनाएँ। इसलिए इनका मूल्य तो, इनकी महत्वता तो और ज्यादा होती है साइंस की, साहित्य की पुस्तकों की। The first thing which a scholar should bear in mind, पहली चीज, the first thing which a scholar should bear in mind is that a book ought not to be read for mere amusement. पहली चीज जो एक विद्वान व्यक्ति को अपने दिमाग में रखनी है, बेयर इन माइंड, अपने दिमाग में जिस चीज को रखना है वो ये है कि a book ought not to be read for mere amusement, कि एक किताब को सिर्फ मनोरंजन के लिए नहीं पढ़ना है।
कि किताब सिर्फ मनोरंजन के लिए नहीं पढ़नी है, ये चीज़ हमारे अपने दिमाग में से रखना है इसे। Half educated persons read for amusement and are not to be blamed for it. कि अर्धशिक्षित लोग सिर्फ मनोरंजन के लिए पढ़ते हैं और इस बात के लिए इनको दोष भी नहीं दिया जाता है। They are incapable of appreciating the deeper qualities that belong to a great, uh, a really great liter-, great literature. They are incapable, ये अर्धशिक्षित लोग असमर्थ होते हैं ऑफ एप्रिसिएटिंग, प्रशंसा करने में या समझने में। अर्धशिक्षित लोग समझने में या प्रशंसा करने में असमर्थ होते हैं द डीपर क्वालिटीज, अंदर के महत्व को, गहन गुणों को, that belong to a really great literature, जो महान साहित्य के अंदर के गुण होते हैं, महान साहित्य का अंदर का जो अर्थ होता है उसको समझने में और उसकी प्रशंसा करने में अर्धशिक्षित लोग इनकैपेबल होते हैं। हाफ एजुकेटेड लोग कैसे होते हैं? असमर्थ होते हैं किसी भी साहित्य के अर्थ को समझने में, अच्छे साहित्य के अर्थ को समझने में। But a young man who has passed through a course of university training should discipline himself at an early day never to read for mere amusement. But a young man, लेकिन एक जवान व्यक्ति, who has passed through a course of university training, जिसने विश्वविद्यालय की शिक्षा पास की है, जिसने विश्वविद्यालय की डिग्री ली है, should discipline himself, उसे अपने आप को अनुशासित कर लेना चाहिए एट एन अर्ली डे, प्रारंभिक दिनों में ही उसको अनुशासित कर लेना चाहिए अपने आप को, never to read for mere amusement, कि वो किसी किताब को सिर्फ मनोरंजन के लिए ना पढ़े। तो लेखक कह रहा है कि विश्वविद्यालयों की डिग्री लेने वाले लड़कों को या विद्वानों को एक चीज तय कर लेनी चाहिए अपने प्रारंभिक समय में ही कि सिर्फ मनोरंजन के लिए किसी किताब को ना पढ़ें। And once the habit of discipline has been formed, और जब एक बार अनुशासन की ये आदत पड़ जाती है, he will find it impossible to read for mere amusement, तो फिर किसी भी पुस्तक को मनोरंजन के लिए पढ़ना असंभव लगेगा उसको। तो वो पुस्तक को सिर्फ मनोरंजन के लिए नहीं पढ़ेगा, असंभव लगेगा उसको, वो हर किताब को अध्ययन करेगा, पढ़ेगा नहीं। He will then impatiently throw down any book from which he cannot obtain intellectual food. और फिर क्या होगा देखिए, He will then impatiently throw down, फिर वो अधीरता से फेंक देगा। फेंक देने से मतलब नकार देगा, वो अधीरता से नकार देगा एनी बुक, हर उस पुस्तक को, from which he can not obtain intellectual food, जिस पुस्तक से उसको ऑब्टेन मीन्स प्राप्त होना, जिस पुस्तक से उसको प्राप्त नहीं होगा इंटेलेक्चुअल फूड, बौद्धिक खाना जिस, जिस पुस्तक से उसको नहीं मिलेगा उस पुस्तक को वो फेंक देगा। बौद्धिक खाने से मतलब यहाँ पे क्या है? बुद्धितापूर्ण बातें, बुद्धितापूर्ण ज्ञान। तो जिस पुस्तक से उसको बौद्धिक ज्ञान नहीं मिलेगा उस पुस्तक को वो नकार देगा, फेंक देगा। कौन? वो लड़का जो यूनिवर्सिटी से ट्रेनिंग लेकर के निकलता है। Any book which does not make an appeal to the higher emotions and to his intellect, कोई भी पुस्तक जो अपील, जो असर ना डाले, जो प्रभाव नहीं डालती हो टू द हायर इमोशंस, उसकी उच्च भावनाओं पर, एंड टू हिज इंटेलेक्ट, जो पुस्तक उसकी भावनाओं और उसकी बुद्धि, मानसिक बुद्धिता को प्रभावित नहीं करती है, ऐसी पुस्तक को वो अपने आप से दूर कर देगा, फेंक देगा ऐसी पुस्तक को। तो लेखक कह रहा है, लेखक क्या कह रहा है देखिए, He will then impatiently throw down any book from which he cannot obtain intellectual food, any book which does not make an appeal to the higher emotions and to his intellect. कि जब वो अनुशासित हो जाएगा, किसी भी पुस्तक को जब वो मनोरंजन के लिए नहीं, के लिए नहीं पढ़ेगा तो क्या होगा, वो हर उस पुस्तक को नकार देगा जिस पुस्तक से उसको प्राप्त ना हो क्या, इंटेलेक्चुअल फूड, बौद्धिक खाना जिस पुस्तक से ना मिले, बुद्धितापूर्ण बातें जिस पुस्तक से ना मिले उस पुस्तक को वो नकार देगा। Any book which does not make an appeal, वो पुस्तक जो प्रभाव नहीं डालती हो to, to the higher emotions, उसकी उच्च भावनाओं पर, एंड टू हिज इंटेलेक्ट, और जो उसकी मानसिक बुद्धि पर प्रभाव नहीं डालती हो उस पुस्तक को वो नहीं पढ़ेगा। But on the other hand, लेकिन दूसरी तरफ, द हैबिट ऑफ रीडिंग, लेखक कह रहा है दूसरी तरफ, but on the other hand the habit of reading for amusement becomes with thousands of people exactly the same kind of habit as wine drinking or opium smoking. But on the other hand, लेकिन दूसरी तरफ, the habit of reading for amusement, मनोरंजन के लिए पढ़ने की आदत, becomes with thousands of people, हजारों लोगों के साथ ये आदत ऐसी बन जाती है, exactly the same kind of habit, उसी प्रकार की आदत बन जाती है लोगों के अंदर, एज वाइन ड्रिंकिंग, जैसे लोगों को शराब पीने की आदत होती है, और ओपियम स्मोकिंग, और जैसे ओपियम एक प्रकार का नशा, भाँग, गांजा जिसे कहते हैं, गांजे का नशा करने की आदत जैसे एक व्यक्ति को हो जाती है, ऐसे ही मनोरंजन के लिए किताब को पढ़ने की आदत लोगों को लग जाती है। It is like a narcotic ये एक तरह से नशा ही है कि सिर्फ़ किताब को मनोरंजन के लिए पढ़ते हैं, ये सिर्फ़ एक नशा है। Something that helps to pass the time और ये नशा कुछ ऐसा है जो सिर्फ़ टाइम पास करने के लिए होता है। किताब को हम टाइम पास करने के लिए पढ़ते हैं, ये एक ऐसा नशा है। Something that keeps up a perpetual condition of dreaming ये एक ऐसा नशा है जो हमें लगातार परप्यूचुअल परप्यूचुअल मीन्स लगातार, जो हमें लगातार सपनों की स्थिति में बनाए रखता है। किताब को मनोरंजन के लिए पढ़ने का नशा ऐसा नशा है जो टाइम पास करने के लिए चलता है और जो हमें लगातार सपनों की स्थिति में बनाए हुए रखता है ये नशा, किताब को मनोरंजन के रूप में पढ़ने का नशा। Something that eventually results in destroying all capacity for thought ये ऐसा नशा है इवेंचुअली जो अंत में रिजल्ट्स जिसका परिणाम निकलता है ऐसे नशे का in destroying all capacity for thought ये हमारे विचारों की क्षमताओं को नष्ट कर देता है। हमारे विचार खत्म हो जाते हैं। हमारी सोचने की क्षमताओं को खत्म कर देता है ये नशा। कौन सा नशा? किताब को मनोरंजन के लिए पढ़ने वाला नशा हमारी सोचने की क्षमताओं को खत्म कर देता है। Giving exercise only the only to the surface parts of the mind ये नशा हमारे दिमाग की को सतही रूप से अभ्यास देता है सरफेस पार्ट्स कि जो हमारे दिमाग के हिस्से हैं पार्ट्स हैं, उन दिमाग के हिस्सों को सतही अभ्यास देता है मनोरंजन के लिए पढ़ने वाला जो नशा है। एंड लीविंग और ये नशा छोड़ देता है किस चीज़ को? द डीपर स्प्रिंग्स जो हमारे दिमाग के गहरे स्रोत हैं, किस चीज़ के? ऑफ़ फीलिंग विचार भावनाओं के and higher faculties of perception और उच्च ज्ञान की जो क्षमताएँ इंप्लॉयड जो हमारे दिमाग में हैं, हमारे दिमाग में जो उच्च ज्ञान की क्षमताएँ हैं, उच्च ज्ञान के जो स्रोत हैं, उनको छोड़ देता है ये नशा। और हमारे दिमाग के सिर्फ़ ऊपरी हिस्से को अभ्यास कराता है ये नशा। कौन सा नशा? किसी भी किताब को मनोरंजन के लिए पढ़ने वाला नशा। तो पढ़ने से केवल हमारे दिमाग के जो हिस्से हैं, उनका ऊपरी हिस्सों का अभ्यास होता है और अध्ययन करने से क्या होता है? डीपर स्प्रिंग्स, हमारे दिमाग के जो गहन स्रोत हैं, हमारे दिमाग की जो हायर फैकल्टीज ऑफ़ परसेप्शन है, उच्च ज्ञान की जो क्षमताएँ हैं, वो अध्ययन करने पर प्रभावित होती हैं, जबकि मनोरंजन करने वाली जो किताबें हैं, मनोरंजन के लिए पढ़ना है, वो हमारे ऊपरी सतह के दिमाग को प्रभावित करता है। उच्च जो अध्ययन के हमारे स्रोत हैं, जो क्षमताएँ हैं, वो प्रभावित नहीं होती हैं। किससे? मनोरंजन करने वाली पढ़ने से। तो मनोरंजन के लिए पढ़ना सिर्फ एक नशे की जैसे है जो हमारे बाह्य सतह को प्रभावित कर पाता है, हमारे दिमाग की उच्च क्षमता, उच्च ज्ञान की क्षमताओं को प्रभावित नहीं करता। तो यदि हम अध्ययन करते हैं किताबों का, मन से पढ़ते हैं, गहराई से अर्थ निकाल निकाल करके पढ़ते हैं, तभी हमारे अंदर के जो स्रोत हैं, गहन स्रोत, वो प्रभावित होते हैं। तभी हमको बौद्धिक खाना मिलता है, तभी हमको इंटेलेक्चुअल फूड तभी मिलता है लेखक के अनुसार। तो हमें किताबों को मनोरंजन के लिए नहीं पढ़ना है, ये सिर्फ एक नशा है। हमें किताबों का अध्ययन करना है, जिससे क्या होगा, अध्ययन करने से हायर फैकल्टीज ऑफ परसेप्शन, हमारे उच्च जो क्षमताएं हैं, हायर फैकल्टीज ऑफ परसेप्शन, ज्ञान की उच्च क्षमता, ज्ञान के उच्च स्रोत, वो जागेंगे, वो अध्ययन करने में हमारा साथ देंगे। और हमें अध्ययन करते हुए हमारे उच्च ज्ञान के स्रोत को ही जगाना है। मन में जो उच्च ज्ञान के स्रोत हैं उनको जगाना है अध्ययन करते हुए, तभी पढ़ना पढ़ना कहलाएगा। तो यहीं पे हम रुकते हैं, पार्ट सेकंड यहीं खत्म करेंगे। यहां से हम पार्ट थर्ड स्टार्ट करेंगे। पार्ट थर्ड बहुत जल्द ही लेकर के आऊंगा मैं आपके सामने। Part third the taste of great book से स्टार्ट करेंगे। आप बने रहिए मेरे YouTube channel English by Umesh Guru के साथ। बहुत जल्द ही ये पार्ट खत्म होते ही इसके क्वेश्चन आंसर्स इस लेसन के और a walk through the fire lesson, दोनों लेसन्स के क्वेश्चन आंसर साथ में ही मैं आपको लेकर आने वाला हूं। बने रहिए मेरे साथ मेरे YouTube channel English by Umesh Guru पर। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का।